हेलो नमस्कार बच्चों, आप लोग का हार्दिक स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ studypoint पर। मैं pradeep sir आज हम क्लास लेके आए हुए हैं class 8 से संबंधित, जो आपका एग्जाम तैयार है और आपके पास एडमिट कार्ड भी आ गया है। तो एडमिट कार्ड में कौन-कौन सा आवश्यक निर्देश है उसके बारे में चलिए थोड़ा सा जानकारी लेंगे और उसके बाद आपको बताएंगे कि Omr sheet में कैसे कैसे भरना है और क्या-क्या गलती करते हैं जो कि आपका कॉपी चेक नहीं किया जाएगा और आप परीक्षा से बाहर हो जाएंगे यानी असफल हो जाएंगे। चलिए देखते हैं एडमिट कार्ड में क्या-क्या दिशा निर्देश दिया हुआ है। बच्चों जैसा कि देख रहे हैं आपके एडमिट कार्ड में पहला क्या है, एग्जाम टाइम। तो एग्जाम टाइम आपका क्या है, पौने दस बजे से एक बजे तक आपका एग्जाम होगा पेपर 1 के लिए, और पेपर 2 आपका होगा 2 बजे से सवा पाँच बजे तक आपका एग्जाम होगा, जो आपके एडमिट कार्ड में लिखा हुआ है। और code and name of school, इसमें से बताया जा रहा है कि आपका कहाँ पर सेंटर है, उस स्कूल का नाम आपका वहाँ दिया जाएगा। लेकिन आपका यहाँ जो दिया है code and name of school, यानी आपका स्कूल जहाँ है वहाँ पर आपका कोड दिया हुआ है। लेकिन यहाँ पर देखें एग्जाम और रोल नंबर, तो यहाँ से देखें आपके पास दिया है एग्जाम और रोल नंबर। तो यहाँ देखिए रोल नंबर का मतलब ये होता है, जैसे यहाँ देखिए आपका यहाँ लिखा हुआ है एग्जाम रोल नंबर, तो यहाँ ध्यान दीजिए यहाँ लिखा है एग्जाम और ये आपका है रोल नंबर। तो यहाँ पर लिखा क्या है, जैसे ये है इकतालीस जीरो थ्री वन टू, मान लिया किसी का ये हो गया। तो यहाँ पर यदि देखें तो इस तरह देने के मतलब ये हो गया कि यहाँ जीरो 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 और ये सेवन है, यानी ये आपका क्या हो गया, ये आपका स्कूल कोड हो गया और ये आपका रोल नंबर है। इस चीज़ को आप याद रखेंगे ना कि ये आपका रोल नंबर नहीं है, ये आपका क्या है, ये स्कूल कोड है और ये आपका रोल नंबर है। और Omr sheet में आप भरेंगे तो रोल नंबर याद रहे, यही आपका रोल नंबर होता है। तो इस तरह से आप समझने का प्रयास करेंगे। और एग्जाम में कैसा कैसा आवश्यक निर्देश है, क्या क्या Omr sheet में है, ये तो आपका एडमिट कार्ड का था। और एग्जाम टाइम आपका कितना है, पौने दस बजे से आपका शुरू हो गया है, पौने दस बजे से एक बजे तक आपका एग्जाम होगा। और पेपर 1 आपका ये कौन सा होगा, ये पेपर 1 होगा। और पेपर 2 की बात करें तो पेपर 2 आपका होगा दो बजे से दो बजे से सवा पाँच बजे तक आपका एग्ज़ाम होगा, यानी वन डे में ही आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, दूसरे दिन नहीं जाना है आपको। बस यही आपका एडमिट कार्ड में आवश्यक निर्देश है। और इसी तरह से आपका टाइम को मेंटेनेंस करेंगे। और जैसे आपका पौने दस बजे है तो नौ बजे तक आप स्कूल पहुंचने का प्रयास करेंगे। हो सकता है कहीं लेट हो जाए, लेकिन आप नौ बजे स्कूल पहुंच जाइएगा। आइए चलते कुछ Omr sheet पर भी देखते हैं आखिर निर्देश क्या दिया है। जैसा कि देख रहे बच्चों, ये आपका Omr sheet इस तरह रहेगा और आपका नंबर रहेगा 1 2 3 4 5 रहेगा। और इसके आगे में आपके पास चार ऑप्शन रहेगा ए बी सी डी। जैसा कि क्वेश्चन को हम देखें, आपका क्वेश्चन है A P J Abdul Kalam wrote the poem. तो इसका माने क्या हो गया कि ए पी जे अब्दुल कलाम ने किस पोएम को लिखा था। तो उसका ऑप्शन आपके पास होना चाहिए, डेफोडिल्स है, माई मदर है, ए हेरिटेज ऑफ ट्रीज है, नन ऑफ दीज है। नन ऑफ दीज का मतलब है कि इनमें से कोई नहीं। अगर यहाँ क्वेश्चन को बात करें कि A P J Abdul Kalam wrote the poem, तो ए पी जे अब्दुल कलाम ने किस कविता को लिखा है, तो उसका सही आंसर होगा माई मदर, यानी ऑप्शन नंबर टू आपके लिए सही रहेगा। ऑप्शन नंबर टू आपका कहाँ है, ये देखिए ऑप्शन नंबर बी में है। तो इसको क्या करेंगे, इसको इस तरह से इसको कलर कर देंगे और इसको कलर इस तरह करना है कि ये कलर आपका बाहर नहीं हो, तो ध्यान रहे इस तरह से आप पूरा का पूरा इसको डार्क कर देंगे, यही आपका हो गया। यदि आपका क्वेश्चन नंबर एक में आपका है और यदि आप देख के दूसरे बच्चे का लिखेंगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि आपके पास जो ये क्वेश्चन नंबर वन जो दिया है तो वही क्वेश्चन नंबर दूसरे बच्चे का थर्ड में हो सकता है, फोर नंबर में हो सकता है। इसलिए किसी भी दूसरे बच्चा का नंबर के साथ में देखकर आप आंसर को नहीं लिखेंगे, नहीं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि आपके क्वेश्चन में जो आंसर रहेगा वो दूसरे बच्चे का दूसरे नंबर में वो क्वेश्चन रहेगा। इस चीज़ को आप याद रखिए। लेकिन क्वेश्चन को देखिएगा, क्वेश्चन क्या क्या कहता है। बच्चों जैसा दे-, देख रहे हैं, ये जो आप एक नंबर का ये लगा दिए, तो आप गलती से भी दो नंबर को इस तरह जो यहाँ भी दूसरा नंबर लगा देंगे तो ऐसा कभी नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपका ये जो है नंबर कट जाएगा। यानी Omr sheet में यही कहता है जो एक दो तीन चार है तो चार घर में से एक घर को रंग करना होता है, बाकी तीन को खाली छोड़ दीजिएगा, याद रखिएगा। जैसा कि देखिए, मान लिया कोई बच्चा ऐसा है कि क्वेश्चन को देख लेगा एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं वो नहीं जान रहा है, तो कहीं मैं सी नंबर में वो घेरा लगा दिया, और फिर दूसरे बच्चा का देखता है कि एक, एक सप्ताह में सात दिन होता है, कोई एक सप्ताह में आठ दिन लिख दिया, तो उसमें क्या होता है वो दोनों नंबर को वो घेर लगाता है, दोनों नंबर जब घेर लगाएगा तो वो नंबर आपका कट जाएगा। तो याद रहे जहाँ भी लगाइएगा एक ही नंबर में कलर कीजिएगा, सब जगह कलर नहीं करना है। इस चीज़ को आप याद रखेंगे तभी आपका नंबर मिलेगा। ये जैसे एक को कलर करिए, अभी एक दो तीन जो बच गया इसको छोड़ देना है। तो इस तरह से हम Omr sheet पर कलर करेंगे। और ध्यान रहे एडमिट कार्ड में आपका जो सिग्नेचर है उसी तरह से आपका Omr sheet में भी सिग्नेचर करना होगा। लेकिन बच्चों एक आवश्यक बात ये भी है, आपके पास जो Omr sheet दिया जाएगा आंसर शीट, तो आंसर शीट को आपको मोड़ना नहीं है, आंसर शीट को मोड़िएगा नहीं और आंसर शीट में कहीं भी पेन नहीं चलाइएगा, कोई दाग नहीं होने चाहिए, नहीं तो वो मशीन आपकी कॉपी को चेक नहीं करेगी। इसलिए आप आवश्यक निर्देश है कि आप Omr sheet को नहीं मोड़ें और किसी तरह से उसमें छेड़छाड़ ना करें और लिखा नहीं करें, पेन से कहीं दाग भी नहीं होना चाहिए। और जहाँ से भी कुछ समझ में नहीं आवे तो स्कूल के मास्टर साहब रहेंगे, उससे आप पूछ लीजिएगा आखिर यहाँ क्या भरना है, क्योंकि ये आपका Omr sheet जो होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है उसका फुल फॉर्म, ये आपकी मशीन से कॉपी चेक की जाती है, इसलिए Omr sheet को सही ढंग से आप संभाल के रखें और परीक्षा अच्छी तरह से दें। आइए चलते हैं कुछ क्वेश्चन आंसर को देखते हैं, आखिर क्वेश्चन आंसर कैसे हम सॉल्व करते हैं।
बच्चों जैसा कि देख रहे हैं आपके पास क्वेश्चन इंग्लिश में ऐसा पूछा जा सकता है, what are you doing is an example of, ये खाली जगह है तो इसका माने क्या है, व्हाट आर यू डूइंग, आप क्या सोच रहे हैं या आप क्या कर रहे हैं। डूइंग मैंने डू मैंने करना, आप क्या कर रहे हैं, व्हाट आर यू डूइंग, आप क्या कर रहे हैं। इज एन एग्जाम्पल, यह किसका एग्जाम्पल है, यह कह रहा है यदि ये सेंटेंस को जो लिखा गया है यह एग्जाम्पल किसका है। आपके पास है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, इंपेरेटिव सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, नन ऑफ दीज है। तो ये बताइए ये जो सेंटेंस को जो लिखा हुआ है ये सेंटेंस किसका उदाहरण है। ये जो आपके पास चार उदाहरण दिया है तो इसमें आपको ऐसा भी एग्जाम में क्वेश्चन को पूछा जाएगा। तो आप बताइए जल्दी से कि आखिर इसका सही आंसर क्या होगा। बच्चों ध्यान रहे, जैसा यदि आपका पास क्वेश्चन ऐसा पूछ रहा है तो यहाँ पर देखिए इसका अगर अर्थ को नहीं जान रहे हैं तो ध्यान दीजिए ये चिन्ह जो है ये चिन्ह किसका है, ये चिन्ह इंट्रोगेटिव का है, प्रश्नवाचक का है। इंट्रोगेटिव को क्या कहते हैं, प्रश्नवाचक कहते हैं। तो प्रश्नवाचक वाला चिन्ह कहाँ से आ गया आपका, इंट्रोगेटिव। ये देखिए ऑप्शन नंबर थ्री आपके लिए सही रहेगा। तो बच्चों ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, इस तरह से आप समझने का प्रयास करिए। आइए चलते क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास पूछा जा सकता है कि choose the odd one out. अब ये कहता है चुने कि कौन सा वर्ड जो है आपका ओड है। जैसे पहला क्वेश्चन आपके पास यहाँ रहेगा हैप्पी, क्या रहेगा यहाँ पे, हैप्पी रहेगा। उसके बाद दूसरा आपका क्या है, सेड आपका रहेगा। उसके बाद तीसरा क्या रहेगा, कैट रहेगा। उसके बाद चौथा आपके पास क्या रहेगा, जो दिया हुआ है एंग्री आपका रहेगा। तो आप बच्चों बताएं कि इसमें से सही आंसर क्या होगा। इंग्लिश के पेपर में ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो बच्चों देखें जैसा कहा रहा है कि choose the odd one out, यानी ओड वर्ड इसमें से कौन सा है उसको आपको चुनना है। जैसे देखिए हैप्पी, सैड, कैट, एंग्री। तो ये देखिए हैप्पी माने क्या होता है, ये खुश होता है, बात को समझिए। हैप्पी मैंने खुश हो गया, सैड का मतलब ये आपका उदास हो गया, ये कैट मैंने हो गया आपका बिल्ली हो गया। उसके बाद बात करें एंग्री मैंने हो गया जिसको भूखा क्रोध क्या कहेंगे जो भी कहेंगे। लेकिन सवाल उठता है ये देखिए बिल्ली एक जाति है, ये खुश उदास और ये देखिए सब मनुष्य के साथ ये एक्टिविटी होती है। तो ऑप्शन नंबर तीन आपके लिए सही रहेगा। ऐसा भी ओड एंड आउट क्वेश्चन आपके पास पूछा जा सकता है। आइए चलते कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन को भी देखते हैं। जैसा कि देख रहे हैं बच्चों आपके पास ऐसा एक एप्लीकेशन आएगा तो एप्लीकेशन को आप याद कर लीजिए। और यहाँ एप्लीकेशन क्या कर रहा है, choose the correct option given in question 61 to 65 and complete the letter given below. यानी ये देख रहे हैं यहाँ पर आपका एक एप्लीकेशन है, रांची 16 मार्च 2024 टू, यहाँ आपका खाली जगह है। यहाँ जो खाली जगह है यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ लिखा है मिडिल स्कूल गुमला है, सब्जेक्ट एप्लीकेशन फॉर लीव, छुट्टी लेने के लिए आवेदन पत्र है। तो यहाँ आपके पास इसी तरह से ऑप्शन रहेगा कि आखिर में यहाँ पर क्या भरा जाएगा, ये इकसठ नंबर का ऑप्शन है।
तो जैसा कि हम यहाँ पर एप्लीकेशन को लिख रहे हैं, तो एप्लीकेशन जो लिख रहे हैं किसके पास लिख रहे हैं, तो हेडमास्टर के पास लिख रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए द मैनेजर जो लिखा है ये नहीं होगा, द हेडमास्टर है ये होगा, द ऑफिस ये नहीं होगा, द पोस्टमास्टर ये नहीं होगा। तो यहाँ पर क्या लिखा जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू आपका है, तो यहाँ क्या लिखा जाएगा द हेडमास्टर। इस तरह से बच्चों आप अच्छी तरह से भरने का प्रयास करेंगे, आप अपना प्रैक्टिस को अभी कर लें। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक एप्लीकेशन आपसे पूछा जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। जैसा कि देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके पास आ गया है, मैथ से है। यदि L बराबर टू है और M बराबर थ्री तो L square plus M square का मान क्या होगा। आपके पास ये चार ऑप्शन है, तेरह, छत्तीस, पाँच और तेईस। तो प्यारे बच्चों जल्दी से आप कमेंट करें कि सही आंसर इसमें से क्या होगा। बच्चों देखें आपके पास क्या है, L बराबर टू, तो यहाँ क्या बनाएंगे, L बराबर टू है, M बराबर कितना है, थ्री है। तो यहाँ क्या कह रहा है कि L square plus M square का वैल्यू क्या होगा। तो आप समझेंगे कि इसको बनाएंगे कैसे, ये समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन घबराने की बात नहीं है, ध्यान से इसको देखिए। L का वैल्यू कितना है, दो है, तो यहाँ पर टू लिखिए और ये स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दीजिए। M का वैल्यू कितना है, तीन है, तो तीन पर पावर स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दीजिए। अब यहाँ देखिए दो पर स्क्वायर का मतलब है दो को दो बार पढ़ेंगे, ये आपका दो ऐसे हो गया, प्लस तीन पर पावर यहाँ दो है, यानी तीन को हम तीन बार ऐसे पढ़ने के लिए कहता है। तो दो दूनी कितना हो गया, चार हो गया, तीन तिया कितना हो गया, नौ हो गया, नौ और चार को जोड़ेंगे तो कितना होगा, तेरह हो जाएगा। तो तेरह ऑप्शन कहाँ है, तेरह ऑप्शन एक नंबर में है, यही तो आपका आंसर है। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। बच्चों ध्यान रहे, यदि आपके पास यहाँ पर m दे दिया, यहाँ दिया है, अब यहाँ आपका माइनस दे दिया और क्वेश्चन यही है, तो आप कैसे बनाएंगे, अब आप तो घबरा जाएंगे। तो यहाँ पर सोचिए कि यदि आपके पास प्लस था तो आपने ऐसा बना लिया, अगर आपके पास माइनस अगर हो गया तो क्या करेंगे, घबराने की कोई बात नहीं है, ध्यान से इसको देखिए। तो यहाँ क्या कहा दिया आप देखिए, L square minus M square है, ये आपका हो गया दूसरा क्वेश्चन, यानी ऐसा भी क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। तो L का वैल्यू दो हो गया, M का वैल्यू तीन हो गया। तो अब यहाँ क्या करेंगे, L स्क्वायर यहाँ पर है तो यहाँ पर लिखिए L square minus M square. तो L का वैल्यू कितना है, दो है, तो दो लिखिए, दो पर पावर दो दे देंगे। अब यहाँ आपका माइनस हो गया, M है, M का वैल्यू तीन हो गया, तीन पर पावर यहाँ पर लगा देंगे, दो दूनी कितना हो गया, चार हो गया, तीन तिया कितना हो गया, नौ हो गया, नौ में चार अब घटा देंगे कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। बड़ा चिन्ह किसका है, माइनस का है, तो माइनस पाँच बच्चों इसका आंसर होगा। ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लेकिन बच्चों याद रहे, क्वेश्चन यदि वहाँ पर आपका प्लस था तो ये आपका आंसर हो गया, माइनस था तो ये आंसर हो गया। और यदि आपके पास यहाँ पर गुना दे दिया जाए तो क्या करेंगे, क्वेश्चन का देखिए मॉडल कैसे बदल रहा है। यहाँ पर आपका दे दिया जाएगा गुना, यहाँ आपका दे दिया जाएगा गुना। तो जैसे ये जो वैल्यू सबको निकाल दिए हैं ना, तो यहाँ पर क्या करेंगे, गुना टिक लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, वही चीज़ आ गया, इसको गुना कर देंगे तो आंसर कितना हो गया, नौ चौक छत्तीस हो जाएगा। बच्चों यही तो आपको पूछना था, यही आपको पढ़ना है, ऐसा ही क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। देखिए कोई दिक्कत नहीं है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों, आपके पास क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि 125 का घनमूल, 125 का घनमूल होगा। अब ये क्वेश्चन आपको पूछ दिया, आपके पास ऑप्शन रहेगा 5 है, 3 है, 2 है और 6 है। इस तरह से बच्चों आपके पास ऑप्शन रहेगा। तो बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। 125 का घनमूल होगा। तो कैसे घनमूल निकालेंगे नहीं जान रहे, चलिए इसको देखते हैं, लघुत्तम इसको कर लेते हैं। 125 का हम यदि लघुत्तम निकालेंगे तो कितना होगा, 25 पंचे 125 हो जाएगा। फिर यहाँ क्या करेंगे, पच्चीस पच्चीस हो जाएगा। घनमूल बच्चों जब भी निकालते हैं 3 का जोड़ा हम लगाते हैं। जैसे देखिए यहाँ आपका 5 है, ये भी 5, ये भी 5, ये तीनों में से एक 5 को हम निकाल लेते हैं तो यही बच्चों आपका आंसर हो गया। यानी 125 का घनमूल कितना होगा, तो आपका 5 होगा। ऑप्शन नंबर ए आपके लिए सही रहेगा। इस तरह से बनाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि घनमूल में 3 संख्या एक ही तरह रहता है, उसमें से एक को निकाल लिया जाता है। तो इस तरह से बनाने का प्रयास करें। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि पंद्रह एक्स स्क्वायर क्या है, पंद्रह एक्स स्क्वायर वाई है का अभाज्य गुणनखंड क्या दिया है, अभाज्य गुणनखंड क्या होगा, अभाज्य गुणनखंड क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है। तो बच्चों आपके पास ऑप्शन भी रहना चाहिए। तो ऑप्शन आपके पास है, यहाँ पर देख रहे हैं 5 गुना तीन एक्स गुना एक्स गुना वाई। दूसरा ऑप्शन आपके पास है 15 गुना एक्स स्क्वायर वाई है, और तीसरा ऑप्शन आपके पास है पंद्रह एक्स स्क्वायर गुना वाई है, और चौथा ऑप्शन आपके पास है 5 गुना तीन गुना एक्स स्क्वायर गुना वाई है। आपके पास इस तरह से चार आंसर रहेगा। और यहाँ पर देखें क्वेश्चन पूछ रहा है कि इनका अभाज्य गुणनखंड क्या होगा, तो आप चुनें कि सही आंसर क्या होगा। तो बच्चों ध्यान दीजिए, यहाँ आपके पास क्या है, पंद्रह एक्स स्क्वायर वाई है। तो पंद्रह को यदि हम गुणनखंड तोड़ते हैं तो कितना आपका होगा, पाँच तिया पंद्रह आपका हो जाएगा। और गुना करेंगे, एक्स पर पावर दो है तो एक्स गुना एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर कुछ नहीं वाई है। तो बच्चों यही तो आपका आंसर है। या तो आप यहाँ लिख सकते हैं तीन गुना पाँच लिखेंगे, गुना एक्स गुना एक्स लिखेंगे और गुना वाई करेंगे, तो बच्चों आपका आंसर यही हो गया। तो ऑप्शन कहाँ मिल रहा है, ऑप्शन ये देखिए ऑप्शन नंबर एक आपके लिए सही है। ये सभी क्या है, ये अभाज्य गुणनखंड के नियम को प्रदर्शित करता है, तो ऑप्शन नंबर ए आपके लिए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यदि आपके पास क्वेश्चन ऐसा पूछा जाए आठ बटे सत्ताईस का घनमूल होगा, क्वेश्चन यहाँ भी बदल सकता है, आठ बटे सत्ताईस का घनमूल होगा तो इसका आंसर क्या होगा। आपके पास ऑप्शन आपके है दो बटा तीन पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन आपके पास है चार बटा नौ, उसके बाद ऑप्शन आपका है आठ बटा तीन, उसके बाद आपका ऑप्शन है दो बटा तीन। तो इसमें से देखिए दो दो ऑप्शन एक ही मिल गया है, लेकिन आपके पास यहाँ रहेगा तीन बटा तीन। तो बच्चों आप सॉल्यूशन को करें कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो आखिर इसका हम घनमूल कैसे निकालेंगे? आठ बटे सत्ताईस है तो आठ बटे सत्ताईस जब ऐसा है तो हमको घनमूल निकालना है। घनमूल तो आप निकालने के लिए जान रहे हैं, कैसे निकालते हैं देख लीजिए। आठ है तो आठ को क्या करेंगे, लघुत्तम निकाल लेंगे। चार दूनी आठ हो गया, दो दूनी चार हो गया, एक भी है दो, ये भी दो, ये तीनों तो एक ही जैसा है, तो इसका घनमूल कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब सत्ताईस का निकालते हैं, सत्ताईस का यदि हम लघुत्तम निकालते हैं तो कितना होगा, नौ तिया सत्ताईस हो जाता है, तीन तिया नौ हो जाता है, एक दो तीनों अंक मिल गया यहाँ पर, तो एक अंक को लेते हैं तीन आपका हो गया। अब यहाँ पर देखिए आठ की जगह में क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम दो लिख लेंगे, नीचे में सत्ताईस की जगह क्या लिखेंगे, तीन लिखेंगे। आंसर कितना हो जाएगा आपका, दो बटा तीन। तो ऑप्शन नंबर कहाँ है, देखिए ऑप्शन नंबर फोर्थ आपके लिए सही है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास ऐसा भी पूछ सकता है, थ्री एक्स माइनस बारह का गुणनखंड होगा। तो ये इनका जो गुणनखंड बोल दिया तो इसका गुणनखंड क्या होगा, आपके पास ऑप्शन भी चाहिए। तो थ्री एक्स माइनस फोर ये आपका ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर टू है एक्स माइनस बारह आपका होगा, ऑप्शन नंबर थ्री आपको देख रहे हैं थ्री एक्स माइनस बारह आपका है। उसके बाद फोर्थ ऑप्शन को यदि बात करें, इनमें से कोई नहीं, नॉन ऑफ दीज इसमें है। तो आप बताएं कि इनका जो कह रहा है थ्री एक्स माइनस बारह का गुणनखंड क्या होगा, तो आपके पास चार ऑप्शन है, तो जल्दी से बताएं कि सही आंसर क्या होगा। सो बच्चों ये आप देखें इसका गुणनखंड यदि हम तोड़ते हैं तो यहाँ पर देखिए कि थ्री एक्स माइनस बारह आपका हो गया, इसमें से कॉमन क्या निकाल रहे हैं, थ्री एक्स, इसमें से देखिए थ्री को कॉमन निकाल लिए तो इससे भी तो कॉमन निकलेगा थ्री ना, तो कितना हो जाएगा, तीन चौक बारह हो जाएगा। तो थ्री एक्स माइनस फोर प्यारे बच्चों यही आपका आंसर है, ऑप्शन नंबर ए आपके लिए सही रहेगा। बच्चों उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, आप अपनी पढ़ाई अच्छी तरह से कर लिए होंगे। और आपसे रिक्वेस्ट है अच्छी तरह से एग्जाम में लिखें, काफ़ी समय एग्जाम लिखने का है और गलती नहीं करें और अच्छे अंक प्राप्त करें और अच्छे नंबर से पास करें। Thank you for watching my video, please like share and comment.